उत्तर प्रदेश में बस चालकों की लापरवाही किसी भी बड़े हाथ से को अंजान दे सकते हैं मामला सीतापुर रोट का है सीतापुर रोट से लखीमपुर जाती रोडवेज बस चला रहा चालक इतना लापरवा हो गया कि चलती बस की स्टेरिंग छोड़ो दोनुं हाथों में मोबाईल ले लिए इस दोरान बस भी यात्रियों से खचा खच भरी थी पता दे कि परिवर निगम ने यात्रियों से निरूद किया था कि चलती गाड़ी में अचानक चालक मोबाईल कप्रियों करें तो तुरंत इसकी सूचना वेभा को दी जाए इसके बात का हरवाई की जाएगी यात्रियों के जिन्देगी से एक खिलवार है दरसल बस चालक चलाते वक्त फोन का इस्तिमाल ना करें ऐसे यदायत है लेकिन कोई से मानने और इसका पालन करने को तयार नहीं होता यह तस्वीर देखिए जारा बस चालक इतने लोगों को लेकर बस चला रहा है और फोन पर बड़ी बेफिक्री से बाते कर रहा है ऐसे में कोई भी हाजसा हो सकता है लेकिन उसे इसका ज़रा भी खयाल नहीं बड़ा सवाल यह है कि इस तरीके की बसों में काम करने वाले जो ड्राइवर उन्हों चलाने वाले जो चालक हैं आकर उन्हें किसने अधिकार दिया कि आम यात्रियों की जिन्दीगे से इस तरीके से खिलवाण करें इस वक्त हम आपको दिखा रहें लाइव चुड़े पर डीपी शुकला अमारे वरे स्ट्रेयों के सख फोन लाइन पर चुड़ गए हैं डीपी शुकला जी तस्वीर काफी कुछ बया कर रही है लेकिन बड़ा सवाल यह है कि इस पर कारवाई क्यों नहीं होती कर दो फिर पर फिर बांट कर रहे हैं और चालक जी सब्सक्राइब कर दोनहों हाथों से मोबाई से बात करा है वीडियो बनाए गया उसके बाद गारी खड़ी करके बात किया तब गारी अपनी ले गया जिस तर्टे से यह चल ला है परवान निगम में परवान निगम आथ मुदे हुए है जो यात्री बैटेते हैं उनका जान जोकिम में किस तरह है डाते हैं मुझा ताजा जो नजीव है लाइट कोड़े आपको दिखागा अपने दर्सकों को दिखागा जी शुक्रिया आपका जीप शुक्राइब शुक्राइब